Mahatma Gandhi seva prerak bharti को लेकर जो आपको मंडे या मंडे के बाद जो राजस्थान हाई कोर्ट का फैसला आने वाला है तो उस पर दोस्तों अपन यहाँ डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा दोस्तों क्या इस भर्ती में आपको ज्वाइनिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, और ज्वाइनिंग यदि आपको मिल सकती है तो दोस्तों किस माह में आपको देखने को मिल सकता है, क्या आचार संहिता में दोस्तों इसमें सेवा प्रेरक भर्ती की ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, ठीक है ना। देखो दोस्तों ऐसा है, काफ़ी साथी ये कमेंट्स करते हैं कि जब राज्य सरकार को इस वैकेंसी को नहीं करवाना चाहिए था तो क्यों इसकी विज्ञप्ति जारी की गई। और उसके अलावा काफ़ी दोस्त ये भी कमेंट्स करते हैं कि राजस्थान हाई कोर्ट का जो मामला अभी पेंडिंग बना हुआ है तो इसका ऐसा क्या रीज़न है कि इस पर अभी तक कोई भी फैसला नहीं सुनाया जा सका है। दोस्तों को दोस्तों सबसे पहले उन साथियों को मैं यहाँ क्लियर करना चाहूँगा जो साथी ये कहना चाहते हैं कि राज्य सरकार ने जब महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती को कंप्लीट नहीं करवाना चाहिए था तो फिर इसकी विज्ञप्ति क्यों जारी की। देखो दोस्तों सरकार का काम था क्या, भर्ती का नोटिफिकेशन जारी करना, वो कर दिया था। लेकिन क्या है, स्टूडेंटों ने भाई, स्टूडेंटों को लगा कि भाई हमारे साथ ये गलत हो रहा है, तो उन्होंने क्या है कोर्ट की ओर गए। तो उनमें से कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जो ये चाहते थे कि हमें जो अनुभव प्रमाण पत्र है उसका फ़ायदा मिले, ठीक है ना। यही एक ही मैटर है, इसी कारण भर्ती प्रक्रिया पेंडिंग में है, ठीक है। अच्छा देखो दोस्तों आपका जो परिणाम है आने वाले हो सकता है करेगी। काफ़ी दोस्तों का ये भी कहना है कि राजस्थान हाई कोर्ट है इसमें डिले क्यों कर रहा है, फैसला अभी तक क्यों नहीं सुना है। देखो दोस्तों कोई भी फैसला है उसको कोर्ट को सुनाने से पहले पूरे साक्षात है वो जुटाने पड़ते हैं ताकि किसी भी स्टूडेंट के साथ अन्याय नहीं हो सके, ठीक है ना। और मैंने आपको पहले भी कहा है कि दोस्तों कोर्ट का जो भी फैसला आएगा वो आपके पक्ष में ही आएगा, आपके हित में ही आएगा। क्योंकि देखो इसमें ऐसा है जिसके पास अनुभव प्रमाण पत्र है और जिनके पास अनुभव प्रमाण पत्र नहीं है। देखो दोस्तों मैंने एक बात पहले भी की थी कि राज्य सरकार या कोई भी विभाग जब नोटिफिकेशन जारी करता है तो उसको ये लगता है कि भाई ये वैकेंसी है कहीं ना कहीं अटक सकती है, तो ऐसा करे कि जिनके पास है अनुभव प्रमाण पत्र है उनके लिए आप थोड़े पद अलग कर दें और जिनके पास है कोई भी अनुभव प्रमाण पत्र नहीं है उनके पद पद है वो अलग कर दे, ताकि इन इसकी भर्ती प्रक्रिया है जो अटकने की संभावनाएं ना के बराबर हो जाए। जैसे मान लो कि भाई आपके जो सेवा प्रेरक भर्ती पचास हज़ार है, तो आप ऐसा करते दस हज़ार उनके लिए कर दे जिनके पास अनुभव प्रमाण पत्र है और चालीस हज़ार वैकेंसी उनके लिए कर दे जिनके पास कोई भी अनुभव प्रमाण पत्र नहीं है, ठीक है ना। तो उनकी कैटेगरी में उनका कंपटीशन हो जाता और ये भर्ती प्रक्रिया है कोर्ट के अधीन नहीं जाती, ठीक है ना। लेकिन इतना है दोस्तों आपका रिजल्ट भी आएगा, आपकी ज्वाइनिंग भी मिलेगी।